क्योंकि उनका नारा था कि सौ में नब्बे शोषित है, शोषितों ने ललकारा है, धन धरती और राजपाट में नब्बे भाग हमारा है।
आप देखिए इन जातियों के साथ एक तो जातीय अन्याय है ही, आर्थिक और सामाजिक दोनों तरह का शोषण होता है।
और उसके सबसे बड़े जो आइकन है, सबसे बड़े जो मसाया फिगर है, वो है जगदेव बाबू। ताल्लुकात रखने वाली पार्टी, वो भी jagdev prasad के नारों को यूज़ करने लगी है। तो
भारत के विश्वविद्यालय सामंतवाद के सबसे बड़े गढ़ बने हुए हैं।
मैं एक लंबी लड़ाई की शुरुआत कर रहा हूँ जो सौ वर्षों तक चलेगी, तो हम उसी लड़ाई को लड़ रहे हैं।
लोग मारे जाएंगे, दूसरी पीढ़ी के लोग जेल जाएंगे, तीसरी पीढ़ी के लोग शासन करेंगे। ये कौन लोग हैं इस तरह की व्यवस्था बनाने वाले लोग?
आने वाले समय में हम उनके सपनों को जो है पूरा कर पाएंगे।
लेकिन नरेंद्र मोदी जैसा प्रधानमंत्री बन जाएगा, रामनाथ कोविंद जैसा राष्ट्रपति बन जाएगा, तो उससे किसी पिछड़े दलित का क्या फ़ायदा होने वाला है?
साथियों नमस्कार, मैं हूं विपिन सिंह और आप देख रहे हैं indus news. मैं हूं उस समय JNU में। JNU में यहाँ पे स्टूडेंट्स लोग हमारे साथ हैं और आज हम बात करेंगे स्टूडेंट से जो babu jagdev prasad जी अपने छात्र जीवन से ही शोषित वंचितों की लड़ाई को लड़ते हुए आए थे। कल उनका जन्मदिन है, उन्हीं सारे मुद्दों को लेकर हम बात करेंगे। ये भी स्टूडेंट हैं और ये भी क्रांतिकारी स्टूडेंट हैं, क्योंकि ये भी शोषित वंचितों की आवाज़ को छात्र जीवन से ही उठा रहे हैं, बहुजन समाज के मुद्दों को उठाते हैं। इनसे बात करें कि JNU में ये किस तरह से आ, babu jagdev prasad जयंती और उनके विचारों को किस तरह से फैलाएंगे, क्योंकि बहुजन जो आंदोलन है वो छात्र जीवन से स्टार्ट हो जाता है। कल babu jagdev prasad जी जयंती है, वो खुद एक छात्र जीवन से उन्होंने शोषित वंचितों के मसीहा bihar lenin कहा जाता है, तो कल उनकी जयंती है, किस तरह से आप लोग क्या कार्यक्रम रहेगा?
कल हम लोग babu jagdev prasad <clears throat> की जयंती मनाने का काम करेंगे और उसके तहत हम एक डॉक्यूमेंट्री भी स्क्रीन कर रहे हैं और हमारे कुछ स्पीकर्स भी आएंगे जो अपनी बात रखेंगे। हमने पहले भी 2018 से 2019 से ही हम लोग jagdev prasad की जयंती मनाने का काम कर रहे हैं। उनका शहादत दिवस भी मनाते हैं और उनका बर्थ एनिवर्सरी भी हम लोग सेलिब्रेट करते हैं और धूम धड़ाके से करते हैं। उनके नारे भी आजकल हम लोग हर जगह वॉल पे आपको देखने को मिल जाएगा। और जहां इस यूनिवर्सिटी का जो इतिहास रहा है, जिसमें लेफ़्ट और राइट का ही जो दबदबा था, उसके बीच जो समाजवादी विचारधारा जो पनपी है और उसके सबसे बड़े जो आइकन है, सबसे बड़े जो मसाया फिगर है, वो है जगदेव बाबू। क्योंकि उनका नारा था कि सौ में नब्बे शोषित है, शोषितों ने ललकारा है, धन धरती और राजपाट में नब्बे भाग हमारा है। तो हम नब्बे की बात करते हैं। तो बहुजन राजनीति में जो सबसे बढ़िया जो बात जो jagdev prasad के जो काम से या उनके नारे से आता है कि नब्बे की बात, मतलब सौ में जो नब्बे हमारे जो शोषित वर्ग के लोग हैं उनकी बात हम करते हैं, तो उनमें सारे मुद्दे समाहित हो जाते हैं। और इस कैंपस में छात्र राजद हो या और समाजवादी धड़े की जो पार्टियां हो, उन्होंने jagdev prasad को एक तरीके से यहाँ पे स्थापित कर दिया गया है। और उसका नतीजा है कि आज लेफ्ट जैसी पार्टी, जो आयसा जैसी पार्टी है और, और जो तमाम तरह की लेफ्ट से जो ताल्लुकात रखने वाली पार्टी, वो भी jagdev prasad के नारों को यूज़ करने लगी है। तो ये बहुजन राजनीति या हमारे जैसे जो छात्र राजनीति करने वाले लोगों की एक, एक तरीके से ताकत है।
देखिए, उनका नाम का उपयोग तो सभी करते हैं, उनको जयंती और सादे सब लोग याद करते हैं। क्या जो babu jagdev prasad जी ने कहा था कि सौ में नब्बे, सौ से नब्बे भाग हमारा, क्या नब्बे भाग क्या इस यूनिवर्सिटी में क्या शोषित वंचित जो बहुजन समाज के नब्बे परसेंट फ़ीसदी आबादी यहाँ पे है, स्टूडेंट हैं, उनकी भागीदारी जो भाग जिस भागीदारी बात है, क्या वो आज इस भागीदारी है क्या?
हाँ हाँ, अगर आप जो पिछले चार पाँच सालों में जो अगर यहाँ का अगर डेटा उठाते हैं कि जो किस समाज से लोग आ रहे हैं या उनका जो नंबर्स है वो काफ़ी बढ़ा है। आज हमारा जो समाज है जिसको मेरिट के नाम पे बोला जाता था कि इनके पास मेरिट नहीं है और मंडल रिजर्वेशन आने से जो मेरिट का जो आइडिया है वो ख़त्म हो जाएगा, लेकिन आप अगर जाएंगे तो जो टॉपर हैं मोस्ट ऑफ the centre में जो ओबीसी समाज से या दलित समाज से लोग आने वाले टॉपर बन रहे हैं और उनकी संख्या लगातार बढ़ रही है। तो अगर यहाँ पे सौ छात्रों का एडमिशन हो रहा है तो उसमें सेवेंटी टू एटी जो स्टूडेंट्स हैं वो S C S T O B C minority से आ रहा है, जो नब्बे वाले जो शोषित वंचित जो समुदाय से आ रहा है। तो मेरे ख्याल से अब नंबर्स इस कैंपस में आ गए हैं, मुद्दे भी हम लोग ने यहाँ पे नैरेटिव भी लेके आ गए हैं जो jagdev prasad का जो बात था। अब बस चुनाव होगा और ये चुनाव अभी कुछ दिनों में होने वाला है, वहाँ पे आपको असर दिखेगा और पहली बार कोई शोषित वंचित समुदाय से इस बार हमारा प्रेसिडेंट बनने जा रहा है और तमाम तरह के जितने छात्र संगठन हैं वो इस मुहिम में लगे हुए हैं। नैरेटिव और मुद्दा इस कैंपस में स्थापित हो गया है और चुनाव में भी इसका आपको असर देखने को मिलेगा।
देखिए, चुनाव नज-, चुनाव होने को काफ़ी समय से JNU का चुनाव अटके हुए हैं, लेकिन जो छात्र जीवन से जो नब्बे की बात है कि नब्बे परसेंट आबादी का हिस्सेदारी होनी चाहिए, जैसे कि बताया कि जो प्रेसिडेंट है पहली बार शोषित वंचित समाज से आएगा, तो क्या लगता है क्या तैयारी आप लोगों की, किस तरह से आप लोग इसमें जो छात्र राजनीति में अपना हिस्सेदारी सुनिश्चित करेंगे?
हम एक बात जो JNU के बारे में कही जाती है और उससे पहले एक, एक बात मैं कर लेता हूँ, babu jagdev prasad की बात हो रही थी तो उन्होंने एक बार कहा था कि पहली पीढ़ी के लोग मारे जाएंगे, दूसरी पीढ़ी के लोग जेल जाएंगे, तीसरी पीढ़ी के लोग शासन करेंगे। तो बहुजनों की ये तीसरी पीढ़ी है जो विश्वविद्यालय में आई है और यह पीढ़ी अपना भविष्य, अपना वर्तमान खुद तय कर रही है। किसी और तीसरे व्यक्ति के कह सकते हैं ना कि ये धूमिल की कविता है कि एक आदमी रोटी बेलता है, एक आदमी रोटी खाता है, एक तीसरा आदमी है जो ना रोटी बेलता है ना रोटी खाता है, वह सिर्फ रोटी से खेलता है, वह तीसरा आदमी कौन है? मेरे देश की संसद मौन है। तो ये जो कविता लिखी गई है, आप समझिए कि जो बहुजन समाज है अपनी आवाज़ खुद बनकर उभरा है। तमाम पिछड़े, अति पिछड़े, दलित समाज के लोग अब भारत के विश्वविद्यालयों में आ चुके हैं। लेकिन एक दुर्भाग्य की जो सबसे बड़ी बात है कि आज भी भारत के विश्वविद्यालय सामंतवाद के सबसे बड़े गढ़ बने हुए हैं और समाजवादी लोग इस सामंतवाद के किलों को तोड़ने का काम करेंगे। हम जो यहाँ पे बात कर रहे हैं कि जो सामंती व्यवस्था, आप सामंतवाद का मैं किला इसलिए बोलता हूँ कि भारत के विश्वविद्यालय अभी भी न्यायप्रिय नहीं बन पाए हैं। आप देखेंगे कि यादव, यादव पटेल, कुछ और जो ओबीसी की जो अपर जातियां हैं उनके लोग तो भारत के कैंपस में दिख जाते हैं, लेकिन उन्हीं ओबीसी के अंदर आने वाली बहुत सारी जातियों के लोग भारत के विश्वविद्यालयों में अभी भी नहीं पहुंच पाए हैं।
और उसका जो सबसे बड़ा कारण ये है कि आप देखिए इन जातियों के साथ एक तो जातीय अन्याय है ही, आर्थिक और सामाजिक दोनों तरह का शोषण होता है। इसलिए भारत के बीच अब इसका कारण क्या है, मान लीजिए पीएचडी में अगर अपर कास्ट प्रोफेसर हैं तो किसी ओबीसी का सिलेक्शन क्यों करेंगे? जनरल की 50 परसेंट सीट आती है और उस 50 परसेंट सीट को वो लोग अपना समझ के अपने बच्चों का एडमिशन करते हैं, उस पर किसी ओबीसी किसी दलित का एडमिशन नहीं होता है। तो भारत में आप देखिए कि अब अब इंडियन एक्सप्रेस का इसी साल का डेटा है कि भारत के विश्वविद्यालय में सिर्फ सिक्सटी वन प्रोफेसर हैं। समाजवादी लोग इसकी लड़ाई लड़ रहे हैं कि यह जो व्यवस्था चली आ रही है इस व्यवस्था में परिवर्तन होना चाहिए। और हमारी पार्टी का तो नारा था कि समाजवादी पार्टी परिवर्तन की राजनीति करती है। तो हमारा जो समाजवादी छात्र सभा यहाँ पे है, हमारा दल है, हमने एक हमारे छात्र सभा की अध्यक्ष जो हैं अभी महिला बनाई गई हैं। तो हम लोग लिंग के आधार पे, धर्म के आधार पे हर तरह के भेदभाव को खत्म करना चाहते हैं।
जैसा कि babu jagdev prasad जी उस समय जो क्रांतिकारी काम किया था, जो उन्होंने नारा दिया था कि सौ में नब्बे सौ, उन्होंने कई सारे ऐसे स्लोगन थे जो आज भी लोग आप लोग बोलते हैं इस छात्रों में, लेकिन उनके जैसा क्या कोई दूसरा लीडर जो निडर निडरता से इन इनको जवाब देगा सामंतियों, कोई है ऐसा लीडर?
नहीं, ऐसे लीडर तो भारत में भरे पड़े हैं। हेमंत सोरेन क्या इसकी लड़ाई नहीं लड़ रहे हैं? तेजस्वी यादव क्या इसकी लड़ाई नहीं लड़ रहे हैं? अखिलेश यादव जी इसकी लड़ाई नहीं लड़ रहे हैं? तमाम बहुजन लीडर लड़ाई लड़ रहे हैं, लेकिन मीडिया उनके खिलाफ लगा हुआ है, दुष्प्रचार कर रहा है। क्योंकि आप जानते हैं, आप तो मीडिया से ही आते हैं, मीडिया में कौन से लोग हैं, किनकी भागीदारी है, कितने दलित पिछड़े आदिवासी मीडिया में, भारत के टॉप टॉप संपादकों में तीन, अभी सोचिए कि तीन लोग चार लोग भी नहीं है, कोई आदिवासी नहीं है, कोई दलित नहीं है, एक दो ओबीसी है, वो भी मनुवादी तरीके से सोचने वाले लोग हैं जो सामंती लोगों के इशारे पर काम करते हैं मीडिया के अंदर। तो मीडिया में भी जब भागीदारी सुनिश्चित नहीं है तो ऐसे लीडरों को बदनाम किया जाएगा। क्या babu jagdev prasad को उस जमाने में बदनाम नहीं किया गया? क्या लोहिया को उस जमाने में बदनाम, सौ में नब्बे शोषित हैं जो नारा लगाने वाले कि पिछड़ा पावे सौ में साठ, नारा लगाने वालों को अपमानित नहीं किया गया? एक घटना बताता हूँ। जब बाबरी का विध्वंस हुआ था, जब बाबरी गिराई गई थी, नेताजी जब एटा में जा रहे थे, उनके ऊपर, उनकी गाड़ी पर थूका जा रहा था। ये कौन लोग हैं इस तरह की व्यवस्था बनाने वाले लोग? ये वही लोग हैं जो मीडिया के अंदर बैठे हैं, जो नैरेटिव बनाते हैं कि दरअसल ये लोग समाज विरोधी लोग हैं। हमारे जो लीडर हैं वो एक एक लीडर babu jagdev prasad के रास्ते पर चलने वाले रहे हैं।
देखिए, आपने कहा एक एक लीडर babu jagdev prasad के नारे पर चलने वाला है, उनके विचारधारा पर चलने वाला है, लेकिन फिर भी हम अब नब्बे की बात, नब्बे नब्बे परसेंट समाज आज भी एकजुट नहीं है। और जब babu jagdev prasad जी ने उस समय लड़का तो बिहार में आज तक किसी कोई भी मतलब ओबीसी से ही मुख्यमंत्री बनना चला आ रहा है, लेकिन अभी तक प्रधान प्रधानमंत्री क्यों नहीं बन पाया, जबकि उस समय क्रांति बहुत आगे थी, बहुत बहुत मतलब अग्रेसिव थे उस समय लोग, लेकिन उसके बाद ये रुक सा गया है जो माहौल, इसकी कौन जिम्मेदार है, क्या कारण, क्या लगता है कि babu jagdev prasad जी के?
देखिए, प्रधानमंत्री ओबीसी दलित बनने से हमको बहुत वो नहीं फर्क पड़ता है, बने अच्छी बात है, लेकिन नरेंद्र मोदी जैसा प्रधानमंत्री बन जाएगा, रामनाथ कोविंद जैसा राष्ट्रपति बन जाएगा तो उसे किसी पिछड़े दलित का क्या फ़ायदा होने वाला है? हमारी विचारधारा का आदमी जब बनेगा तब इस समाज को फ़ायदा होगा।
तो विचारधारा का आदमी आ क्यों नहीं रहा?
और इस इस बार बनेगा। जो भारत का जो अगला प्रधानमंत्री बनेगा वह किसी बहुजन समाज से आने वाला व्यक्ति बनेगा, ये तय है। इंडिया अलायंस का समझ लीजिए कि कोई प्रधानमंत्री अगर बनेगा तो बहुजन समाज का ही व्यक्ति होगा।
क्या लगता है आपको babu jagdev prasad जी के जो विचार हैं क्या आज भी विश्वविद्यालयों में जिंदा हैं, चल रहे हैं उनके विचार?
हाँ, विश्वविद्यालयों में उनके विचार को जिंदा किया गया है। एक्चुअली जब पहले जो लेफ्ट था या फिर जो भी था तो वो babu jagdev prasad को उतना वो नहीं देते थे, महत्व तो नहीं देते थे। लेकिन जब से समाजवादी धड़ों की पार्टियां आई हैं, यहाँ पे समाजवादी छात्र संगठन आए हैं, जैसे छात्र राजद हो या समाजवादी छात्र सभा हो, तब से babu jagdev prasad की बात की जाने लगी है कैंपस में। हाँ,
तो अब कल उनकी जयंती का क्या कार्यक्रम रहेगा, आप लोग क्या कार्यक्रम करने वाले हो?
छात्र राजद की तरफ से और पूरे समाजवादी धड़े की तरफ से एक जो है उनकी एक डॉक्यूमेंट्री का वो किया जा रहा है और दो स्पीकर भी आएंगे, उस पर एक कार्यक्रम होगा। और अभी आपने कहा कि जो लड़ाई है उस उस पर अभी तक कहाँ मतलब कि, किस जगह पे हम खड़े हैं, तो babu jagdev prasad ने 25 अगस्त शायद उन्नीस सौ सड़सठ का दिन था, तो उन्होंने कहा था कि मैं एक लंबी लड़ाई की शुरुआत कर रहा हूँ जो 100 वर्षों तक चलेगी, तो हम उसी लड़ाई को लड़ रहे हैं। और अंततोगत्वा उन्होंने कहा था कि अंततोगत्वा जीत हमारी होगी। तो मुझे लगता है कि वो वो 100 वर्ष जो चल रहे हैं ना, तो उसमें हम बहुत अच्छी तरह सफल हो रहे हैं और आने वाले समय में हम उनके सपनों को जो है पूरा कर पाएंगे।
और इसमें मैं एक चीज़ और ऐड करना चाहूँगा कि तीसरी पीढ़ी के जो लोग जो राज करने की बात वो करते थे कि पहली पीढ़ी के लोग मारे जाएंगे, दूसरी पीढ़ी जेल जाएगी, तो आप देख ले तो अंतोगत्वा जो हमारी जो जीत इस सेंस में होगी कि अभी का जो पीढ़ी है, जो विश्वविद्यालयों में है, जो राजनीतिक और जो बौद्धिक चेतना जो आई है, उसके थ्रू ही कुछ ना कुछ नए लीडर उभर के आएंगे। और आप देखिए कि अगर वो हमारे jagdev prasad नहीं होते तो क्या शिक्षा का या फिर राजनीतिक जो अति पिछड़ा पिछड़ा का राजनीतिकरण नहीं होता, कर्पूरी ठाकुर जैसे लोग नहीं आते जिन्होंने रिजर्वेशन दिया अति पिछड़ों पिछड़ों को। तो कहने का मतलब फिर लालू प्रसाद नहीं होते, रामविलास पासवान नहीं होते, नीतीश कुमार नहीं होते, तमाम तरह के जो बहुजन लीडर जिन्होंने 25 साल 30 साल बिहार में या यूपी में राज किया वो नहीं होते। तो कहने का मतलब है कि वो आ रही है, तीसरी पीढ़ी तैयार है और वो भी राजनीतिक अपने जो क्षेत्र में भी वो अपना हिस्सा लेने को तैयार है। और जहाँ तक एक बात और आप कह रहे थे कि बहुजनों में अभी एकता क्यों नहीं है, तो वो अभी जो JNU का जो चुनाव होने वाला है उसमें आपको दिखेगा, जैसे बापसा संगठन है, बापसा हो गया, छात्र राजा JNU जिसका मैं प्रतिनिधित्व करता हूँ, या समाजवादी छात्र सभा का, तो ये सब लोग हम लोग एक साथ आने के आने के लिए तैयार हैं और एक इंडिया अलायंस के जैसा ही एक अलायंस यहाँ बनेगा और लेफ्ट और राइट के बाइनरी के बीच हम लोग जीत के आएंगे और एक वंचित समाज, अति पिछड़ा या दलित समाज से एक लीडर आपको देखने को मिलेगा। और यही हमारी शुभकामना होगी, आने वाले दिनों में आपको देखने को मिलेगा।
तो ये मैं JNU में था, JNU के जो स्टूडेंट हैं इन्होंने कहा babu jagdev prasad हमारे दिल में है, हमारे मतलब विश्वविद्यालय में उनकी विचारधारा को यहाँ फैलाया जा रहा है। और इन्होंने पूरे विश्वविद्यालय में दीवारों पे इन्होंने babu jagdev prasad स्लोगन को लिखा है और गाड़ा है और उनकी विचारधारा को इस कैंपस में भी रखा है, क्योंकि बाबू जग, babu jagdev prasad ही थे जो इन्होंने शोषित वंचितों की राजनीति शुरुआत की। चाहे कपूर कर्पूरी ठाकुर हों, चाहे नीतीश कुमार जी हों, चाहे लालू यादव हों, ये सब babu jagdev prasad जी के उस आंदोलन से ही निकले हैं। आपकी क्या राय, आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। धन्यवाद।